आज हम बनाएँगे कान्हा जी के लिए पोंचो। मैंने तीन नंबर के कान्हा जी के लिए बनाया है। आपके जितने बड़े कान्हा जी हैं, आप उतने साइज़ के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले चेन ले ली है। मैंने अठारह चेन ले ली है। अठारह चेन के अंदर मैंने अब सभी चेन के अंदर मैं डबल क्रोशिया एक एक बार बुन लूँगी। अगर आपके बड़े कान्हा जी है तो आप उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो मैंने अठारह चेन में सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुन लिया है। एक रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब दूसरी रो के लिए हम ऐसे दो चेन बनाएँगे, ऐसे एक दो। अब टर्न करेंगे। अब हम सभी चेन से फिर से एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। अभी देखिए मैंने डबल क्रोशिया बुन रही हूँ सभी चेन से एक एक बार। चलिए बुनते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए मैंने सभी चेन से एक बार फिर से डबल क्रोशिया बुन लिया है, यानी हमारी दो रो कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट रो बनाने के लिए हमने फिर से दो चेन बनाई और फिर से हम पहले की तरह सभी चेन से एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। चलिए बुन लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए हमारी कंप्लीट हो चुकी है थर्ड रो भी। अब हम नोट लगा के इसे बंद कर देंगे ऐसे और सीजर से कट कर देंगे। इसी तरह से हमारी दूसरी रो भी कंप्लीट हो चुकी है। सिर्फ हमें तीन नंबर के कान्हा जी के लिए अट्ठारह चेन ले अठारह चेन लेनी है। अठारह चेन में हमें तीन तीन रो बनानी है। तीन रो इधर बनाई है और तीन दूसरे में बनाई है। बस इतना ही करेंगे, आगे हम बाद में बताते हैं। तो अब इनकी हम सिलाई करेंगे। अब ऐसे हम वी शेप में इन्हें सिलेंगे। ऐसे देख रहे हैं ना आप, ऐसे वी शेप में हम इसकी सिलाई कर देंगे। चलिए कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। हमने कर ली है सिलाई और अब हम नोट लगा के इसे सीजर से कट कर देंगे। नोट हम पहले की तरह ही लगाएंगे, अब सीजर से हम कट कर देंगे। देखिए हमने यहाँ पे वी शेप में ऐसे सिलाई कर ली है। अब दूसरी साइड से भी हम सिलाई लगाएंगे। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही वी शेप में सिलेंगे।
हमने फटाफट दूसरी साइड भी सील ली है। अब हम नोट लगा देंगे, इसे भी कट कर देंगे। इसे भी हमने सीजर से कट कर दिया है। अब देखिए हम फंदे लगाएँगे यहाँ पे। अब फंदे के लिए, फंदे का काम बाद में करेंगे, पहले हम यहाँ पे इसके नेक बनाएँगे। नेक के लिए आपने ग्रीन कलर की ऊन, किसी भी धागे की ऊन लेनी है और बिल्कुल कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। सिर्फ हम एक रो बनाएँगे, ओनली वन रो बनाएँगे, ज़्यादा नहीं बनाएँगे किसी भी धागे से। तो देखिए बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है वन रो। अब इसे भी सीजर से कट कर देंगे। अब हम लगाएंगे फंदे। फंदों के लिए मैंने दस धागे ले लिए हैं, तीन अंगुलियों पे लपेटने हैं और इसे नोट की सहायता से कट कर दूंगी। नोट बना के कट कर दूंगी सीजर की हेल्प से। इस तरह से हम खूब सारे फंदे बना लेंगे। चलिए बना लेते हैं। मैंने फंदों का काम किसी और को दे दिया है घर में, तो हम बनाते हैं कान्हा जी के शूज। तीन नंबर के कान्हा जी के शूज बनाने के लिए आपको लेने होंगे, आप चार चार ले सकते हैं, चार चेन लेंगे, चार चेन में चार बार बुनेंगे, यानी चार रो, चार चेन में चार रो बुनेंगे। चलिए बुन लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये हमने चार चेन में चार रो कंप्लीट होने वाली है हमारी, कंप्लीट हो चुकी है। हमने नोट लगा के कट कर लिया इसे भी। अब हम सिलाई करेंगे। सिलाई करने के लिए आप दोनों साइड से ऐसे सिलेंगे, बीच में बस थोड़ा सा गैप रखेंगे, हल्का सा गैप रखेंगे, इतना कि हमारे कान्हा जी के पाँव में आ जाए। बाकी हम दोनों साइड से सिलेंगे और ऊपर का हिस्सा आधा सिलेंगे। इस तरह से हम सिलाई कर लेंगे और हमारा प्यारा सा शूज बनकर तैयार है। देखिए अब हम इसे सीधा कर लेंगे। बहुत ही अच्छी फिटिंग आएगी इसके तीन नंबर के कान्हा जी के लिए। देखिए दोनों हमारे शूज बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम फंदे लगा लेंगे, एक एक करके सारे फंदे लगा लेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। Thank you, thanks for watching. अब हम इसे कॉम की हेल्प से सही कर लेंगे सारे फंदों को। ये हमारा।